हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे concrete ratio के बारे में, यानी कि स्लैब की कास्टिंग कराते समय आपको क्या रेशियो रखना है concrete का, किस ग्रेड का concrete आप बनाएं और उससे स्लैब की कास्टिंग करें तो आपका जो स्लैब है उसमें मजबूती अच्छी हो। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दें और अगर मेरे चैनल पर नए हैं, कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर दें। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो हम आपको ये बता दें कि concrete का जो रेशियो होता है उस पे सारे लोड को डिफाइन करते हैं। जैसा कि आप जितना अच्छा concrete देंगे अपने स्लैब में, आपके स्लैब की मजबूती उतनी ही ज़्यादा होगी, और जितना आप कम क्वालिटी का स्ट्रेंथ देंगे, कितना कम क्वालिटी का आप concrete यूज करेंगे, उतने ही आपकी स्लैब कमज़ोर बनेगी। ये तो हो गया सिंपल सा फंडा। अब हम क्या बात करेंगे कि हमारा एक स्टैंडर्ड तरीका क्या है। तो स्टैंडर्ड तरीके को कुछ इस तरह से डिफाइन करते हैं कि पहले आपको ये तय कर लेना होता है कि जो हम घर बना रहे हैं वो दो फ्लोर बनाएंगे या एक फ्लोर का बनाएंगे, तीन फ्लोर का बनाएंगे, और किस तरह का हम घर बनवा रहे हैं, कॉमर्शियल बनवा रहे हैं या रेसिडेंशियल बनवा रहे हैं, खुद के रहने के लिए घर बनवा रहे हैं या फिर हम उसको किसी कॉमर्शियल पर्पज से बनवा रहे हैं। इसके बाद हमें करना क्या होता है कि एक जो हमारा फिक्स फार्मूला है स्लैब की कास्टिंग में concrete यूज करने का, वो है एम ट्वेंटी का। एम ट्वेंटी का मतलब क्या होता है कि अगर एक बैग अगर आप सीमेंट यूज करेंगे, अगर आप एक बैग सीमेंट यूज कर रहे हैं concrete बनाने में एम ट्वेंटी ग्रेड का, तो one and half bag cement sand का यूज कर लेंगे और थ्री बैग आप aggregate का यूज करेंगे। ये है स्टैंडर्ड तरीका एम ट्वेंटी स्लैब की कास्टिंग के लिए सबसे बेस्ट ग्रेड है। इसमें आपको एक बैग सीमेंट डालना होता है, one and half bag sand और थ्री बैग aggregate. इसका आप एक concrete बनाते हैं और उससे स्लैब की कास्टिंग करते हैं तो वो सबसे बढ़िया क्वालिटी होता है। कई जगह यहाँ देखा जाता है कि लोग एक बैग सीमेंट का डालते हैं, तीन बैग सैंड डालेंगे और तीन बैग aggregate डालेंगे। तो ये हमारा स्टैंडर्ड तरीका नहीं है। गांव में जनरली लोग ऐसे ही slab casting कर देते हैं। तो ये हमारा एक स्टैंडर्ड तरीका नहीं है। हमारा जो स्टैंडर्ड फार्मूला है वो है एम ट्वेंटी ग्रेड का, और वो है एक bag cement, one and half bag of sand, three bag of aggregate. इससे अगर आप स्लैब की कास्टिंग करवाते हैं, ये ग्रेड का अगर आप सीमेंट concrete यूज करते हैं स्लैब की कास्टिंग में, तो आपके स्लैब में मजबूती अच्छी रहेगी और वो सालों साल चलेगी। दोस्तों, ग्रेड तो ठीक है कि आपने ग्रेड डिसाइड कर लिया, पर आपको मटेरियल भी अच्छी क्वालिटी की लानी होती है। यानी कि जो आप सीमेंट लाएंगे वो बढ़िया क्वालिटी का हो। क्वालिटी कैसे चेक करते हैं मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया है, लेकिन आपको एक थंब रूल बता देता हूँ कि सीमेंट आपको आपको एक अच्छी ब्रांड का लेना होता है। अच्छी ब्रांड के साथ आपको ओपीसी या पीपीसी 53 ग्रेड का लेना होता है। उसके बाद आपको कोर्स सैंड यूज करना होता है स्लैब की कास्टिंग में, जिसमें मिट्टी बिल्कुल भी ना हो। aggregate आपको जो यूज करना होता है वो 20 से 25 एम एम के बीच के होने चाहिए। तो ये हमारा स्टैंडर्ड तरीका है। इसका अगर आप concrete बनाते हैं एम ट्वेंटी ग्रेड का, तो आपका जो स्लैब है वो बिल्कुल ए क्वालिटी का बनेगा। तो दोस्तों, हमको कभी भी slab casting करानी है तो हम इस ग्रेड का यूज करेंगे, तो हमारा जो स्लैब है वो बिल्कुल परफेक्ट कास्टिंग होगी और उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। दोस्तों, जब slab casting करते हैं तो slab casting करने के बाद जो है हमें स्लैब में कुछ इस तरह से सैंड की बाउंड्री बना देनी होती है और उसमें अच्छी तरीके से पानी को भर देना होता है। जैसे मान लीजिए कि आज हमारा स्लैब की कास्टिंग हो गया, तो 24 घंटे के बाद हम स्लैब के बिल्कुल चारों तरफ सैंड का जो है बाउंड्री बनाते हैं और बीच में भी कुछ पार्टीशन बाउंड्री बनाते हैं जिसमें हम वाटर फिलिंग करते हैं, पानी को भर देते हैं। और कम से कम 12 से 18 दिन तक, 12 से 15 दिन तक हम उस पानी को उसमें भरे रखते हैं। इससे क्या होता है कि जो भी हमारे स्लैब को वाटर की ज़रूरत होती है उसको बॉन्ड बनाने के लिए कह सकते हैं, या फिर आप ये बोल सकते हैं उसको स्ट्रेंथ अचीव करने में, या वो इतना जल्दी हार्ड ना हो जाए, उसमें नमी बरकरार रहे, इसलिए उसको हम क्यूरिंग प्रोसेस के लिए उसमें हम पानी भर देते हैं। तो इससे हमारे स्लैब को जितनी भी पानी की ज़रूरत होती है अपने स्ट्रेंथ को अचीव करने के लिए, वो उसको मिलती रहती है। तो ये तो हो गया हमारा एक slab casting का प्रोसेस। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें, और अगर मेरे चैनल पर नए हैं, कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखना चाहते हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर दें। Thank you.